जय श्रीमन नारायन अगली टिपणी जोन हम कहब उ रामानुजदास श्रीमान गट्टू वेणु गोपाल स्वामी द्वारा बताई गया है अध्याय पाँच कर्म सन्यास योग श्लोक साथ योग युक्तो विशुद्धात्मा विजितात्मा जितेंद्रियाह सर्वभूतात्मा भूतात्मा कुर्वन नपी नलिप्यते वूम् गीताचार श्रीकृष्ण परमात्मा अर्जुन सहित हम सब का कर्म सन्यास योग सिखावता हैं परमात्मा कहाता हैं अर्जुन तो का कर्म योग करे के चाहिए कर्म योग माने निश्काम कर्म निश्काम कर्म के माने यी स्पष्ट समझ होग कि हम अपने शरीर से अलग ही और जितने भी कार्य हम करते ही उसके करता परमात्मा ही यह हैं यी परमात्मा के ही कार्य है और जोन भी फल इससे मिले वे भी परमात्मा के ही ही हैं जब कायरे इस स्पष्ट समझ से कीन जाते हैं तो उनका निश्काम कर्म या कर्म योग कहा जाते है अर्जुन यदि यी कर्म योग कीन जाये तो मन शुद्ध होई जाते है जब मन शुद्ध होई जाये तो वे अपने नियंतरन में आई जाते है एक बार मन पे नियंतरन आई जाए तो फिर सारे अंग इंद्रियां भी अपना कहा सुना थे इस तरह अगर सारे अंग इंद्रियां मन बुद्धी नियंत्र में आई जाए तो ऐसा व्यक्ति इस पश्ट देख सके कि सारे शरीरों में जौन आत्मा है उसके जैसी ही आए इस स्पश्ट समझ के साथ जौन भी कार की इंजय वे कभी भी उस व्यक्ति का बंधन में ना बंधी हैं कहें कि उव्यक्ति आत्मा और शरीर का अंतर देख सकत है और उजानत है कि ये अलग अलग हैं इसलिए शरीर के कौनों भी कार्य उनका बंधन में नहीं बंधन इस प्रकार श्रीकेश्न परमात्मा समझाओता हैं कि इक ऐसे सुनिश्चीत की जाए कि हमारे कौनों भी कर्म हम पे बंधन न बनावें आओ हम सब निश्काम कर्म करी या फल के आशा किये बिना कारे करी आओ हम अपने मन का शुद्ध करी और अपने मन का अपने नियंतर में लियाई इस तरह अपने सारे शरीर के अंगों का अपने नियंतर में लियाई और यह देखी कि सारे बाकी सारे शरीरों में सारी आत्माएं एक जैसी हैं हैं और हमरे जैसी ही हैं परमात्मा की सिक्षाओं पर ध्यान करते हुए आओ हम सब परमात्मा की सब्दों का यथावत दोह रहे योग युक्तो विशुद्धात्मा विजितात्मा जितेंद्रियह सर्वभूतात्मा भूतात्मा कुरुवन न पी न लिप्यते श्रीमत भगवत गीता के पूरा निचोड श्रीकृष्ण परमात्मा अध्याए 18 के श्लोक 65 से 70 के आठ कर्मों में रख दे है श्रीकृष्ण कहिन यह आठ बात माने वाले पर हम आर्ष नहीं है यह भक्तन की हम हर प्रकार से सुरक्ष करें श्रीकृष्ण परमात्मा द्वारा कही पूरी श्रीमत भगवत सुमे के बाद अर्जुन कहन करिश्ये वचनम तव माने कृष्ण हम तोरे कहे अनुसार ही करब यह कारण कृष्ण अर्जुन पर हर तरह की विजय और सफलता के अनुकंपा करें चला हमों परमात्मा के वचन दी कि हम भी यह आठ करम करब यह वचन से बढ़के कौनों पूजा तप या यज्य नहींब हम यह आठ वचन का हब आप सब जने एका अपने मने और बुद्धी में विचार करें इप्रकार श्री कृष्ण के निजवत वचन देज समय परमानद सी प्रकाशिप श्री कृष्ण के मुख मंदन के अनुबूती भी करें जये ृ श्री मन न रएन हमरे आठ वचन इह हैं हमारे प्रधम वचन हे श्रीमन नारायन आपके निर्दाय शानसर हम आपके ध्यान और चिंतन करब हमार दूसर वचन हे श्रीमन नारायन आपके समझाय अनुसर हम सदा आपके भगत रहब हमार तीसर वचन हम आपन सारा कर्म आपके संतोष और सेवा के लिए ही करब हमार चौथा वचन दैसा आप कहें हमका पूरा विश्वास है कि हम आपके हैं और हम सदा आपका करबध नमस्कार पूजन करें हमार पांचवा वचन हे श्री मन नारायन अध्याय अठारा श्लोक छाचट में आपके कथन मामेकम शरणम बरजा अनुसार केवल आपकी शरणागत के बाद कही बाद श्री मन नारायन हम केवल आपक शरणमें आए हूँ हमरा छटा वचन हे श्री मन नारायन अध्याय अठारा श्लोक छाचट में आपके कहे मा शुचह मैं आपके शोक ना करे के उपदेश आनुसार हम शोक न करबूँ हमार सात्वा वचन हे श्रीमान नारायन आपने हमरे खाते श्रीमत भगवत गीता देखे हम पे बड़ी कृपा किये हैं हम नियम से एक श्लोग रोज सुनब्य पड़बूँ हमारा आठ्वा वचन हे श्रीमन नारायन आपने सारे लोग के लिए गीता दी है जिब भक्तन गीता के बारे हम नहीं जन दिन हम उन तक आपके अलोकिक बतिया पचावय के प्रत्न करब अब हैं हम परमात्मा से अपन आठ वचन बताए श्रीमन नारायन कया वचन देब कि हर दिन जैसा हो कहें हैं हम वैसन करब यह एक महान पूजा है आवा हम अपने अडिक विश्वास के साथ उनका अपन वचन दी कि हे श्रीमन नारायन आप जैसा कहीं हैं हम वैसन करब जैसा आप चाहिए हैं वैसा ही व्यवहार करोग और हम की वाला आपे के लिए काम करोग श्रीमन नारायन करिश्ये वचनम तब माने श्रीमन नारायन हम आपके निर्देश आनुसार कार करोग शर्वम श्री कृष्णार पड़मस्तु जै श्रीमन नारायन योग युक्तो विशुद्धात्मा विजितात्मा जितेंद्रियाह सर्वभूतात्मा भूतात्मा योग युक्तो विशुद्धात्मा विजितात्मा जितेंद्रियाह सर्वभूतात्मा भूतात्मा कुर्वन नपी नलिप्यते श्री मन्नारायना करिश्ये वचनम तवा सर्वं श्री कृष्णार पनमस्तू जै श्री मन्नारायना जै श्री मन्नारायन सबय भप्तन से विशिस अन्रूद्ध हमरे जीवन में सारी चीजों में हम ततकार और प्रभावी परिणाम चाहा थें। यही की प्राप्ति के लिए प्रतिजिन एक मिनिट वतीत करें और नरायन आस्त्रम पढ़ें। नरायन आस्त्रम प्राप्त करें के खाते नरायन आस्त्रम वेबसाइट www.narayanaastrum.org पे जाय के पंजी करण में आपन नाम और एमेल दें। आपके एमेल पे आपको एक नरायन आस्त्रम प्राप्त मिंजे। प्रतियक वेबसे के इन श्लोकों के भिन भिन से उजन प्राप्त होते। जब 24,000 भबतन के साथ प्रतियक अपने नरायन आस्त्रम के पढ़त हैं या सुनत हैं, तो संपूर्ण रामैल पारायन के एक मेला, श्रीमद्भागुत गीता पारायन के अधिस मेला, श्री विश्णो सहस्तनामस तोत पारायन के चौबिस माला प्रतिय दिन पूरी होत। यह एक ऐसा उलेखनी और असाधारन परिणाम है यह हर दिन ऐसा करेश निकलत एक लिए आप और आपके परिवार वाले तुरंत जाके आपन नरायन आस्तम प्राप्त करें जैस्ट्रीमन नरायन